मेरे चैनल Astro Riya Sharma को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टैप करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंचे।
नमस्कार दोस्तों, मैं riya sharma आपका अपने इस यूट्यूब चैनल में स्वागत करती हूँ। 18 जनवरी 2020 माघ मास के कृष्ण पक्ष की नवमी तिथि है। वहीं राहु काल का समय रहेगा नौ बजकर बावन मिनट से लेकर ग्यारह बजकर चौदह मिनट तक। सूर्योदय होंगे सात बजकर चौदह मिनट पर और सूर्यास्त होगा छः बजे। सूर्यदेव रहने वाले हैं मकर राशि में और चंद्र रहने वाले हैं तुला राशि में। अब जिन जातकों का जन्म दिवस है उन्हें मेरी ओर से जन्म दिवस की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं, और जिनकी मैरिज एनिवर्सरी है उन्हें भी मेरी ओर से मैरिज एनिवर्सरी की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। अब बात करते हैं Dainik Rashifal की। सबसे पहली राशि है मेष राशि। आपके लिए दिन अच्छा रहने वाला है। आपके कामों में सफलता मिलेगी और आपका मन भी प्रसन्न रहेगा। परिवार और दाम्पत्य जीवन में सुख की प्राप्ति होगी और जीवन साथी आपको कोई ऐसी सलाह दे सकता है जो आपके लिए मार्ग खोलेगी। आपको धन लाभ होगा। अपने जीवन साथी के साथ किसी समारोह में भी आप जा सकते हैं और जो प्रेम जीवन में है उनके लिए भी दिन अच्छा रहेगा। काम के सिलसिले में आपको अच्छे नतीजे मिलने के लिए दिन बहुत अच्छा है। स्वास्थ्य कमज़ोर रह सकता है, इस पर ध्यान देने की आपको आवश्यकता है। अगली राशि है वृषभ राशि। आपके लिए आज का दिन उतार चढ़ाव से भरा रहेगा। स्वास्थ्य थोड़ा सा कमज़ोर रह सकता है, लेकिन काम के सिलसिले में अच्छे नतीजे आपको मिल सकते हैं। बरसों से जिस दिन की आपको तलाश थी आज वही दिन है और काम के सिलसिले में आपको वैसा नतीजा मिल सकता है जैसा आप चाहते हैं। बुजुर्गों का आशीर्वाद मिलेगा और मान सम्मान में वृद्धि होगी। यात्राओं पर जाने के लिए दिन अनुकूल नहीं है। खर्चे थोड़े से बढ़ सकते हैं। बेवजह की यात्रा दिन खराब भी कर सकती है, इसलिए उससे बचना चाहिए। परिवार का वातावरण बेहद खुशनुमा रहेगा। अगली राशि है मिथुन राशि। आपके लिए आज का दिन बेहतर है। प्रेम जीवन में सफलता मिलेगी। आप अपने प्रिया के साथ प्यार भरे पल गुजार सकते हैं और दोनों साथ में कहीं घूमने भी जा सकते हैं। आमदनी में थोड़ी सी कमी रहेगी और आपकी कमी देखते ही बनेगी, क्योंकि आपके खर्चे भी बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। आपके खर्चे इतने ज़्यादा हैं कि आप अपनी आर्थिक स्थिति भी आपकी डामाडोल हो सकती है। जो लोग शादीशुदा हैं उन्हें दाम्पत्य जीवन में सामान्य परिणाम मिलेंगे और नौकरी पेशा लोगों को अधिक मेहनत करनी पड़ेगी। व्यापार के मामले में दिन बेहतर रहने वाला है।
अगली राशि है कर्क राशि। आपके लिए दिन सामान्य से थोड़ा बेहतर रहेगा। परिवार में सुख शांति रहेगी, जिससे आपका मन प्रसन्न होगा। आपकी माता जी आज के दिन को बेहतर तरीके से जिएंगी और उनका आशीर्वाद भी आपको मिल सकता है। काम के सिलसिले में आपको कुछ निराशा का सामना करना पड़ेगा। खर्चे भी काफ़ी होंगे, जिससे आपकी पॉकेट पर बोझ पड़ेगा, इसलिए थोड़ा सा खर्च को ध्यान में रखते हुए करें और धन के निवेश के लिए दिन अनुकूल नहीं है, इसके लिए आपको थोड़ी सी प्रतीक्षा करना ही बेहतर होगा। अगली राशि है सिंह राशि। आप प्रयासों को गति देंगे, लाभ बढ़ेगा, इनकम में बढ़ोतरी होगी, कोई नया आइडिया आपको आगे बढ़ाने में सहायक साबित होगा। परिवार में प्रॉपर्टी खरीदने का विचार हो सकता है, जिससे आपकी संपत्ति की वृद्धि होगी। कोर्ट कचहरी के मामलों में दिनों के पक्ष में आएगा, आपके पक्ष में आने वाला है। आपका कोई भी कोर्ट का, कचहरी का कानूनी दांव में चल रहे थे तो दाम्पत्य जीवन में खुशी भरा पल आ सकता है। यदि आप किसी से प्रेम करते हैं तो प्रेम जीवन के लिए आज दिन थोड़ा सा कमज़ोर हो सकता है। अगली राशि है कन्या राशि। आपका दिन सामान्य तरीके से बीतेगा। प्रेम जीवन में आपको समय अपना मिलेगा और कार्यों में रुकावट आ सकती है। काम के सिलसिले में अच्छे नतीजे मिलने में कमी रहेगी, जिससे आपकी कुछ योजनाएं अटक सकती हैं। पारिवारिक जीवन में परेशानी आ सकती है। घर पर किसी बड़े बुजुर्ग की सेहत बिगड़ सकती है और आप अपने साहस के बल पर चुनौतियों का सामना भी कर सकते हैं। यात्रा के लिए दिन अनुकूल नहीं है। घर परिवार की ज़रूरतों पर ध्यान दें और कार्य क्षेत्र में मन लगाएं। अगली राशि है तुला राशि। आपके लिए दिन कई मामलों में बेहतर रहेगा, लेकिन दूसरों के भरोसे किसी चीज़ को छोड़ने के लिए दिन अनुकूल नहीं है। मेहनत करें, आगे बढ़ें, तभी सफलता मिलेगी। मन प्रसन्न रहेगा। दाम्पत्य जीवन में खुशी भरे पल आएंगे, जिससे मन को संतुष्टि रहेगी। पारिवारिक जीवन में दिन बेहतर रहेगा। संतान से सुखद समाचार मिलेगा और जो लोग किसी प्रेम संबंध में हैं उनके लिए भी आज का दिन काफ़ी बेहतर रहेगा। आपकी इनकम में बढ़ोतरी होगी और कार्य क्षेत्र में अपने काम से पहचान बनाने में आप सफल होंगे। परिवार की तरफ से कोई समस्या खड़ी हो सकती है, जिसका समाधान आपको निकालना होगा। अगली राशि है वृश्चिक राशि। आपको अपने खर्चों पर नियंत्रण रखना होगा। खर्चों पर नियंत्रण करके अपने बजट का प्लान करने की ज़रूरत है और आपके खर्चे काफ़ी बढ़े हुए हैं, जिसको नियंत्रण में करना आपकी ही जिम्मेदारी है, अन्यथा परेशानी भी इससे आपको ही है और हो भी रही है। ऐसी कोई बात न बोले जो आप किसी को चोट पहुंचाए। सोच समझ कर बोले, अपने भोजन को पर्याप्त समय दें। शरीर कमज़ोर हो सकता है, क्रोध पर नियंत्रण रखें। पारिवारिक जीवन में आपको सुख मिलेगा। किसी नए वाहन की खरीदने की आप प्लानिंग कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन में भी कुछ समस्या आ सकती है, जिसकी वजह से आपका स्वभाव और आपका व्यवहार बदल सकता है। जो लोग प्रेम में हैं उन्हें भी संभल कर चलना होगा।
अगली राशि है धनु राशि। आपको इनकम में वृद्धि की सूचना मिल सकती है, इससे आपको खुशी होगी। कोई ऐसा साधन मिल सकता है जो अचानक से आपको धन प्रदान कर दे। आपका अटका हुआ पैसा भी आपको मिल सकता है। इससे आप अपने कर्ज को चुकाने में भी सफल होंगे और आपकी कोई अभिलाषा भी पूरी हो सकती है। स्वास्थ्य थोड़ा सा कमज़ोर जरूर रह सकता है, इसलिए उस पर विशेष ध्यान दें। घर में बड़ों से अच्छे संबंध आपको सुख प्रदान करेंगे, उनसे किसी प्रकार का लाभ भी मिलेगा। जो लोग प्रेम जीवन में हैं उन्हें सुखद नतीजे भी मिल सकते हैं। वही लोग जो दाम्पत्य जीवन में जो जी रहे हैं उन्हें कुछ गलतफहमी का शिकार होने से बचना होगा, तभी जीवन बेहतर तरीके से चलेगा। अगली राशि है मकर राशि। आपको अपने काम पर ध्यान लगाना होगा, तभी आप अपने बॉस को खुश कर पाएंगे और अपना अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे। काम में मन न लगाने से कई समस्याएं सामने आ सकती हैं। खर्चे आपके काफ़ी ज़्यादा बढ़े हुए हैं, जिन पर लगाम लगाना भी आपके लिए ज़रूरी होगा। अपने विरोधियों को अपने पर हावी न होने दें, जिससे आपको चुनौतियों का सामना करने में मदद मिलेगी। आपका मनोबल बढ़ेगा, धन लाभ के योग बन रहे हैं। प्रेम जीवन में कुछ दिक्कत आ सकती है, लेकिन जो लोग दाम्पत्य जीवन जी रहे हैं उनके लिए दिन बेहतर रहेगा। परिवार का वातावरण आपके पक्ष में जाएगा और आप परिवार के लोगों के किसी भी प्रकार का लाभ भी दिलवा सकते हैं। अगली राशि है कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए आज भाग्य का साथ मिलेगा। थोड़ा संघर्ष करना पड़ सकता है, उसका भी फल आपको ज़रूर मिलेगा। किसी सुखद यात्रा पर जाने के योग बन रहे हैं। काम के सिलसिले में आपको सुखद नतीजे भी प्राप्त होंगे। उनकी इच्छाएं भी पूरी हो सकती हैं। मन प्रसन्न रहेगा। मन में दूसरों के प्रति प्रेम की भावना बढ़ेगी, जिससे आपका परिवार और दाम्पत्य जीवन में दोनों में ही खुशी का माहौल रहेगा। यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो वह आपसे दूर जा सकता है, इसलिए अपनी बातों पर ध्यान देकर ही उनसे आपको बातचीत करनी है। अगली राशि है मीन राशि। आपको ध्यान से कार्य करना होगा क्योंकि आपके कार्य पर दुश्मन की नज़र है। काम में रुकावट आने से मन दुखी हो सकता है। हालांकि भाग्य की ओर से कोई कमी नहीं होगी। सोच समझ कर निर्णय लें। संभव हो तो किसी वरिष्ठ व्यक्ति से सलाह लेकर ही काम करें, सफलता अवश्य मिलेगी और पारिवारिक जीवन के लिए दिन अच्छा रहेगा। हालांकि किसी बड़े स्वास्थ्य परेशान आपको कोई परेशानी जो आपको पुरानी रह चुकी है वो आपको परेशान ज़रूर कर सकती है, लेकिन कोई ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। समय के साथ सब ठीक हो जाएगा। दाम्पत्य जीवन के लिए समय थोड़ा सा उतार चढ़ाव भरा भी रह सकता है अगर आप अपनी वाणी पर नियंत्रण नहीं रखते हैं तो। आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। भगवान आपकी हर मनोकामनाओं को पूरा करे। आपका दिन, आपका समय मंगलमय हो। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Astro Riya Sharma को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।